यहां थूकना मना है यहां सिगरेट पीना मना है किलास में चुइंगम खाकर आना मना है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आप सिखेंगे किसी को कोई काम करने के लिए कैसे मना करना है उससे पहले दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आये हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए दोस्तो कई बार हमें इस तरह के सेंटेंस बोलने पड़ते हैं यहाँ पर थुक न बना है यहाँ पर सेघरेट पीना मना है यहाँ पर शराब पीना मना है या फिर आपको यह ऐसी अगर सेंटेंस को बोलना पड़ जाए तो दोस्तों आप हमेशा ये structure इस्त्रक्चर इस्त्रक्चर यह है सबसे पहले आपको लगाना है नो उसके बाद में आप लगाएंगे वोब प्लेस आइंजी या फिर इसके साथ में आप एक noun भी लगा सकते हैं उसके बाद में अगर आप चाहें तो object लगा सकते हैं और उसके बाद में other words लगाएंगे जैसे अगर आपको बोला है कि यहाँ पर थूकना मना है तो आप बोलेंगे नो स्पिटिंग हीर अब देखे हमने आपे नो लगाया है स्मोक के साथ आइंजी लगाया है और उसके बाद में लगाया है यहाँ सिगरेट पीना मना है तो आप बोलेंगे नो स्मोकिंग हीर अगर आपको बुलना है के यहाँ शराब पीना मना है तो आप बुलेंगे no drinking here अगर आपको बुलना है के class में च्विंगम खाना मना है तो आप बुलेंगे no achieving the gum in the class अगर आपको बोलना है कि यहां बात करना मना है तो आप बोलेंगे दोस्तो एक तरीका और भी है वो भी मैं आपको जाते आते बता देता हूँ इसके लिए सबसे पहले आपको do not लगाना है उसके बाद में आप लगाएंगे और फिर औबजेक्ट याद रखिए do not लगाना है don't नहीं लगाना है अब चलिए इसके भी कुछ example पढ़ लेते हैं अगर आपको बोलना है के यहां cigarette पीना मना है तो आप बोलेंगे do not smoke cigarette here do not smoke cigarette here अगर आपको बोलना है के यहां शराब पीना मना है तो आप बोलेंगे do not drink here अगर आपको बोलना है के तेज रफतार में गाड़ी चलाना मना है तो आप बोलेंगे do not drive fast Do not drive fast अब दोस्तों आज का सवाल यहां चिलाना मना है यहां चिलाना मना है आपको इसके English मुझे comment box में लिखके भेजनी है Guys, if you like the video, please hit like and drop comments and share this among your friends It's time to say bye-bye I will see you in the next video Thank you and have a nice day I will see you in the next video